भारत माता की असम के राजपाल गुलाप चन कटारिया जी मुख्यमंत्री डॉक्तर हिमन्ता बिश्वा सर्मा जी मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी सर्बारन सोनवाल जी रामेश्वर तेली जी असम सरकार के मंत्री साउसाथ और विधायगान विभिन काउंसिल के प्रमोक और मेरे प्यारे भाई और बहनों आपना लोग होको लोके मुरे अंत्री घुबेसा ज्यापन करे लो आज मुझे एक बार फिर मा कामा ख्या के आसिरवात से असम के विकात से जुड़े प्रोजेक्स आपको सौंपने का सवभाग्य मिला है थोड़ी देर पहले यहां ग्याजा हजार करोड रुपियों के प्रोजेक्स का सलान्यास और लोकारपन हुआ है यह सारे प्रोजेक्स असम और नौर्थ इसके साथ ही दक्षीन एशिया के दूसरे देशों के साथ इस छेत्र की कनेक्टिविटी को और मजबूत करेंगे यह यह प्रोजेक्स असम्मेट टुरिजम सेक्टर में नए रोजगार पैदा करेंगे और स्पोर्टिंग टैलेंट को भी नए आउसर देंगे यह मेडिकल एजूकेशन और हेल्थ केर सेक्टर में भी रूप में भी असम की भूमिका का विस्तार करेंगे मैं असम के नौर्थ इस्ट के कि अपने सभी परिवार जनों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हुआ कि मैं कल शाम को यहां आया जिस प्रकार से गोहाटी के लोगों ने रोड़ पर आ करके स्वागत संवान किया अबाल वृद्ध सभी हमें आशिरवाद दे रहे थे मैं आप सब करदय से आभार व्यक्त करता हूं कि मैंने टीवी पर देखा कि आप लोगों ने लाखों दीप जलाए आपका ये प्यार आपका ये अपना पन ये मेरी बहुत बड़ी अमानत है ये आपका अशिरवाद मुझे निरंतर उर्जा देते रहते हैं कि मैं जितना आप सब का अभार व्यक्त करूं उतना कम है भाई और बहनों कि बिते कुछ दिनों में मुझे कि देश के अनेक तिर्थों की यात्रा करने का उसर मिला है अयोध्या में भव्य आयोजन के बाद मैं अब यहां मा कामाख्या के द्वार पर आया हूं आज मुझे यहां मा कामाख्या दिव्य लोग परियोजना का सिलान्यास करने का सवभाय के प्राप्त हुआ इस दिव्य लोग की जो कल्पना की गई है मुझे इसके बारे में विस्तार से बताया गया है जब यह बनकर पुरा होगा तो यह देश और दुनिया भर से आने वाले मा के भक्तों को असीम आनंद से भर देगा मा कामाख्या दिव्य लोग परियोजना के पुरा होने के बाद हर साल और ज्यादा स्रधानु यहां आकर दर्शन कर सकेंगे और मैं देख रहा हूं कि मा कामाख्या के दर्शन के संख्या जितनी ज्यादा बढ़ेगी उतना ही पूरे नौर्थिस्ट में यह टूरीजम का प्रवेश द्वार बन जाएगा जो भी यहां आएगा पूरे नौर्थिस्ट के टूरीजम के और बढ़ेगा एक प्रकार से यह उसका प्रवेश द्वार बन जाने वाला है इतना बड़ा काम इस दिव्य लोग के साथ जुड़ा हुआ है मैं हिम्मता जी और उनकी सरकार की इस सांदार प्रोजेक्ट के लिए सराना करता हूं साथियों हमारे तीर्थ हमारे मंदीर हमारी आस्ता के स्थान यह सिर्फ दर्सन करने की ही स्थली है ऐसा नहीं है यह हजारों वर्षों की हमारी सब्व्यता की यात्रा की अमीट निशानिया है भारत ने हर संकट का सामना करते हुए कैसे खुद को अटल रखा यह उसकी साक्षी है हमने देखा है कि एक समय में जो सब्व्यताएं बहुत समुर्द हुआ करती थी आज आज उनके खंडहर ही बचे हैं दुर्भाग्य से आजादी के बाद जिनोंने लंबे समय तक देश में सरकारे चलाई वो भी आस्ता के इन पवित्र स्थानों का महत्व समझ नहीं पाएं कि उन्होंने राजनीति इगलाब के लिए अपनी ही संस्कृती अपने ही अतीत पर शर्मिंदा होने का एक ट्रेंड बना दिया था कोई भी देश अपने अतीत को ऐसे मिटा कर ऐसे भुला कर अपनी जड़ों को काट कर कभी विख्षित नहीं हो सकता मुझे संतोज है कि बीते दस वर्षों में अब भारत में स्थीतियां बदल गई है भाजपा की डबल इंजिन सरकार ने विकांस और विरासत को अपनी नीती का हिस्सा बनाया है इसका परणाम आज हम असम के अलग अलग कौनों में भी देख रहे हैं असम में आस्ता अध्यात्मा और इतिहास से जुड़े सभी स्थानों को आधुनिक सुविधाओं से जोड़ा जा रहा है विरासत को संजुने के इस अभ्यान के साथ ही विकास का अभ्यान भी उतनी ही तेजी से चल रहा है बीते दस वर्सों को देखो तो हमने देश में रिकॉर्ड संख्या में कॉलेज बनाये हैं युनिवर्सिटीज बनाये हैं पहले बड़े संस्तान सिर्फ बड़े शहरों में ही होते थे हमने आई आई टी आई एम आई एम जैसे संस्तानों को उसका नेटवर्क पूरे देश में फैलाया है बिते दस वर्सों के दोरान देश में मेडिकल कॉलेज की संख्या करीब करीब डबल हो चुकी है असम में भी भाजपा सरकार से पहले छे मेडिकल कॉलेज थे आज बारा मेडिकल कॉलेज है असम आज नौर्थ इस्ट में कैंसर के इलाज का एक बहुत बड़ा केंद्र बन रहा है कि साथियों कि देश वासियों का जीवन आसान हो यह हमारी सरकार की प्रात्विक्ता रही है कि हमने कि चार करोड़ से अधिक गरीब परिवारों के पक्के घर बनाए हैं हमने घर घर पानी गर गर बिजली पहुंचाने का अभ्यान भी चलाया है उजवला योजना ने आज असम की लाखों बहनों बेटियों को दुएं से मुक्ति दी है स्वच्छ भारत अभ्यान के तहट बने सौचाने उन्हें असम की लाखों बहनों बेटियों की गरीमा की रक्षा की है साथियों विकास और विरासत पर हमारे इस फोकस का सीधा राब देश के नवजवानों को हुआ है आज देश में परियतान और तिर्थ यात्रा को लेकर उत्सा बढ़ रहा है काशी कोरिडोर बनने के बाद वहां रिकॉर्ड संख्या में स्रद्धालू पहुंत रहे हैं बीते एक वर्ष में साड़े आठ करोड लोग काशी गए पांच करोड से अधिक लोगों ने उज्जेन में महा काल महा लोग के दर्शन किये अनिस लाग से अधिक लोगों ने केदार धाम की यात्रा की है अयोध्या धाम में प्रान प्रतिष्टा को अभी कुछी दिन हुए है बारा दिन में ही अयोध्या में चोबीस लाग से जादा लोग दर्शन कर चुके हैं मा कामा क्या दिव्य लोग बनने के बाद यहां भी हम ऐसा ही द्रश्य देखने वाले हैं साथियों जब तीर से यात्री आते हैं स्रद्धालू आते हैं तब गरीब से गरीब भी कमाता है रिक्से वाले हो टैक्सी वाले हो होटेल वाले हो रेडी पट्री वाले हो सभी की आमजनी बढ़ती है इसलिए इस वर्ष के बजेट में भी अमने परियतन पर बहुत बल दिया है केंद्र की भाजपा सरकार परियतन से जुड़े अईतिहास एक स्थानों के विकास के लिए नया अभियान शुरू करने जा रही है असम में नौर्थ इसमें तो इसके लिए भरपूर संभावनाए हैं इसलिए भाजपा सरकार नौर्थ इसके विकास पर विशेश जोर दे रही है साथियों बीते दस वर्षों से दौर्थ इसमें रिकॉर्ड संख्या में टुरिस्ट आये हैं आखिर ऐसे कैसे हुआ परियतन के केंद्र नौर्थ इसके खुपसुरत इलाके तो पहले भी यहां थे लेकिन तब इतने टुरिस्ट यहां नहीं आते थे हिंसा के बीच साजन संसाजरों के अभाव के बीच सुविधाओं की कमी के बीच आखिर कौन यहां आना पसंद करता है कि आप भी जानते हैं कि दज साल पहले असम समेथ पूरे नौर्थ इस्ट में क्या स्तीती थी पूरे नौर्थ इस्ट में रेल यात्रा और हवाय यात्रा बहुत ही सिमित थी सडके संक्री भी थी और खराब भी थी एक राज्य से दूसरे राज्य में आना जाना तो छोड़िये एक जिले से दूसरे जिले में आने जाने में भी कई कई गंटे लगी जाते थे इंसारी परिस्टितियों का आज भाजपा की डबल इंजिन सरकार ने एंडिये सरकार ने बदला है साथियों पिछले दस वरसों में हमारी सरकार ने हां कि विकास पर होने वाले खर्च को चार गुना बढ़ाया है कि दो हजार चौदा के बाद कि रेलवेट ट्रेक की लंबाई कि उननी सो किलो मिटर से जादा बढ़ाई गई कि दो हजार चौदा से पहलने की तुलना में रेल बजेट करीब करीब चार सो प्रतिशत बढ़ाया गया है और तब तो प्रधान मंत्री आपके आस्वां से चुद्टे जाते थे उससे ज्यादा काम यह आपका साथी कर रहा है दो हजार चौदा तक यहां सिर्फ दस हजार किलोमेटर नेशनल हाइवे हुआ करते थे पिछले दस वर्षों में हमने छे हजार किलोमेटर के नए नेशनल हाइवे बनाए है आज दो और नई सड़क परियोजनाओं का उद्गाटन हुआ है इससे अब इचान अगर तक कनेक्टिविटी और बहतर होगी आप सभी लोगों की मुश्किले और कम होगी साथियों आज पूरा देश कह रहा है कि मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी मैंने गरीबों को महिलाओं को युवाओं और किसान को मुल्द सुविधा देने की गारंटी दी है आज इन में से अधित्तर गारंटिया पूरी हो रही है हमने विक्सित भारत संकल भी आत्रा के दौरान भी देखा है जो भी सरकारी योजनाओं से बंचित थे उन तक पहुंचने के लिए मोदी की गारंटी वाली गाड़ी पहुंची है पूरे देश में करीब करीब बीस करोड लोग सीधे तोर पर विक्सित भारत संकल्प यात्रा में शामिल हुए बड़ी संख्या में असम के लोगों को भी इस यात्रा का लाब मिला है साथियों भाजपा की डबल इंजिन सरकार हर लाभारती तक पहुंचने के लिए प्रतिबद्ध है हमारा लक्ष हर नागरिक का जिवन आसान बनाने का है यही फोकस तीन दिन पहले जो बजेट आया है उसमें भी दिखता है बजेट में सरकार ने इंफ्रास्टेक्टर पर ग्यारा लाग करोड़ रुपिये खर्च करने का संकल्प लिया है यह कितनी बड़ी रासी है इसका हनुमान एक और आकड़े से लगाया जा सकता है कि 2014 से पहले के दस वर्सों में याकड़ा याद रखना मेरे आसाम के भाई बैन कि 2014 के पहले दस वर्सों में कुल 12 लाग करोड रुपिये इंफ्रास्टेक्टर का बजेट रहा 10 साल में 12 लाग करोड यानि जितना पहले की केंदर सरकार ने अपने 10 साल में खर्च किया था करीब करीब उतनी राशी हमारी सरकार अगले एक साल में खर्च करने जा रही है आप कलपना कर सकते हैं कि देश में कितने बड़े पैमाने पर निर्मान कार्य होने जा रहा है और जब इतनी बड़ी रासी निर्मान कार्यों में लगती है तो नए रोजगार बनते हैं उद्ध्योगों को नई गती मिलती है साथियों इस बजेट में एक और बहुत बड़ी योजना की गोशना हुई है बीते दस वर्सों में हमने हर गर तक बिजली पहुंचाने का बियान चलाया अब हम बिजली का बील आसाम के भाईयों बैनों और देश्वाजी भी मैं बहुत महत्पण काम आपके सामने रख रहा हूं अब बिजली का बील भी जीरों करने के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं बजेट में सरकार ने रूप टॉप सोलर की बहुत बड़ी योजना का है इस योजना के तहत प्रारंब में एक करोड परिवारों को सोलर रूप टॉप लगाने के लिए सरकार मदद करेगी इससे उनका बिजली का बिल भी जीरों होगा और साथी सामान्य परिवार अपने घर पर बिजली पैदा करके बिजली बेच करके कमाई भी करेगा साथियों मैंने देश की दो करोड बहनों को लखपती बनाने की गारंटी दी थी बीते वर्षों में जब मैंने हिसाब किताब लगाना शुरू किया तो मुझे प्रात्विक जो जानकारी मिली है अब तक हम एक करोड बहने लखपती दीदी बन चुकी है हमारे देश में सेल्फ हेल्फ गुरुप में काम करने वाली एक करोड बहने जब लगपती दीदी बनती है तो नीचे धरती कितनी बदल जाती है दोस्तों कि अब इस बजेक में हमने लगपती दीदी बनाने के लक्ष को और बढ़ा दिया है अब दो करोड के बजाए तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाये जाएगा इसका लाप असम की मेरी हजारों लाखों बहनों को भी जरूर होने वाला है यहां स्वयम सहायता समू से जुड़ी सभी बहनों के लिए अवसर ही अवसर आने वाले हैं और इतनी बड़ी माताय बहने यहाई है जरूर समय भी मेरी लगपती दीदी आई ही होगी हमारी सरकार इस बजेट में आंगनवाडी और आशा बहनों को भी अब आईश्मान योजना के दायरे में ले आई है इससे उन्हें भी अब पांच लाक उपिया तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिल गई है जब बहनों बेटियों का जीवन आसान बनाने वाली सरकार हो संवेदन सिल्ता से काम होता है भाई और बहनों मोदी जो गारंटि देता है ना उसे पूरा करने के लिए दिन राप एक करने का हौसला भी रखता है इसलिए आज नौर्थ इसको मोदी की गारंटी पर भरोसा है आज असम्मे देखिए सालों साल से जो इलाके शांत थे वहां अब स्थाई शांती स्थाफित हो रही है राज्जों के बीच सीमा विवाद हल हो रहे हैं बाजपात सरकार बंडे के बाद यहां दस से जादा बड़े शांती समझोते हुए हैं पिछले कुछ वर्षों में नौर्थ इस्ट में हजारों युवाओं ने हिंसा का रास्ता छोड़कर विकास का रास्ता चुना है मैंने कई वर्षों तक आसाम में मेरी पार्टी के संगठन का काम किया है मैं यहां हर इलाके में घुमा हुए इंसान और मुझे आद है उस सबय जाने आने में एक रुकावट यह होती थी कि रोड़ ब्लॉक के कारकम मंद के कारकम और गोहाटी तक के अंदर मंबलास की घट्राएं मैं अपने आखों से देखता था आज वो भुद्कार बनता चला गया है दोस्तों लोग शांती से जीद हैं कि असम के साथ हजार से जादा नौजवानों ने भी हतियार छोड़े हैं देश के विकास में कंदे से कंदा मिला कर चलने का संकल्प लिया है कई जिलों में आस्पा हटाया गया है जोक्षेत्र हिंसा प्रभावित रहे आज वो अपनी आकांग्छाओं के अनुसार अपना विकास कर रहे हैं और सरकार उनकी पूरी मदद कर रही है सात्यों छोटे लक्ष रखकर कोई भी देश कोई राज्य तेज विकास नहीं कर सकता पहले की सरकारें ना बड़े लक्ष तै करती थी और ना ही अपने लक्षों को प्राप्त करने के लिए उतनी महनत करती थी हमने पहले की सरकारों की सोच को भी बदल दिया है मैं नौर्थ इसको उसी तरफ विक्सित होते देख रहा हूं जैसा पुरिवी एशिया को दुनिया देखती है आज नौर्थ इस्थ होते हुए दक्षीन एशिया और पुरिवी एशिया की कनेक्टिविटी का विस्तार हो रहा है आज यहां साउथ एस्या सब्रिजिनल एकनामिक कॉर्परेशन उसके कोपरेशन के तहर भी अनेक सडकों को अप्डेड करने का काम शुरू हुआ है अब कलपरा कीजिए जब कनेक्टिविटी के ऐसे सभी प्रोजेक्ट पुरे होंगे तो हिस्सा व्यापार कारोबार का कित नौर्थ इसके हर युवा का भी यही सपना है कि वो भी पुर्वी एश्या जैसा विकास यहां देखे कि मैं असम के नौर्थ इसके हर युवा को बताना चाहता हूं कि मेरे युवा साथियों कि आपका सपना आपका सपना मोदी का संकल्प है और आपके सपने पुरे हो इसके लिए मोदी अपनी तरफ से कोई कसर बाकी नहीं छोड़ेगा और यह मोदी की गरण्टी है भाई और बहनों यह जो भी काम आज हो रहे हैं इनका एक ही लक्ष है भारत और भारतियों का सुखी और सम्रद जीवन लक्ष है भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक टाकत बनाने का लक्ष है 2047 तक भारत को विक्षित राष्ट बनाने का इसमें असम की नौर्थ इसकी बहुत बड़ी भूमी का है एक बार फिर आप सभी को इन विकास परियोजना की बहुत बहुत बड़ाई और अब तो मा कामाख्या के आशिरवाद बहुत बढ़ने वाले हैं बहुत बढ़ने वाले हैं और इसलिए मैं भव्य दिव्य साम की तस्वीर साकार होती देख रहा हूँ आपके सपने पूरे होंगे यह हम अपनी आखों से देखेंगे मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूं फिर एक बार आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद दोना हाथ उपर करके मेरे साथ बोलिए भारत माता की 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 भारत माता झाल